हलो दोस्तों कैसे हो आप लोग आई होप सभी अच्छे होंगे दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं 15 इंच के तर मिड़ बेश स्पीकर के बारे में जो होने वाले हैं 600 वाड़ से लेकर के 800 वाड़ के बीच के अंदर और दोस्तों ये स्पीकर होने वा response काफी अच्चा है और दोस्तों हम बात करने वाले हैं इनी स्पीकर के बारे में डिटिर्ल से और प्राइट के साथ में तो वीडियो करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि लाइक कर दीजे चेनल को सब्सक्राइब कर दीजे साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजे त और दोस्तों इसके वार्ट के बारे में बात करें यह आपको 800 वार्ट एस पावर के अंदर देता है और दोस्तों हम इस स्पीकर की वोईस कोल साइज के बारे में बात करें इसके अंदर आपको चार इंदर साइज का बड़ा वोईस कोल देखने को मिलता है जो कोपर के अंदर स्पीकर के बारे में बात करें अगला स्पीकर आता है ओडे वन कंपनी की तरब से जिसका मोला नमर आता है AD.15X830ES और दोस्तों हम इस speaker की वाट के बारे मात करें तो आपको इसके अंदर 800W, RBS पावर देखनों को मिलती है और voice call size के बारे मात करें तो चार इंसाइड का बड़ा voice call देखनों को मिलता है एंड ये copper के अंदर आता है दोस्तों और हम इसकी weight के बारे में बात करें दोस्तों इसका weight आपको एप्रोक्स मिली 12 किलो 400 गरम देखनों को मिलता है और इस speaker की price के बारे मात करें तो आपको इस speaker की price 8-9,000 प्रे के something देखनों को मिलती है थोड़ा गोद कम ज्यादा हो सकता है दोस्तों तो दोस्तों हम अगले speaker के बारे मात करें जो आता है आउजा कंपनी की तरफ से जिसके model नंबर के बारे मात करें इसका model नंबर है L15-MB600 तो दोस्तों हम इस speaker के वार्ट के बारे मात करें तो यह speaker आपको शाड़े 400 वार्ट आर्मस पाउर देता है और इस speaker की हम voice call size के बारे मात करें तो इसकी आपको 4 inside का बड़ा voice call देखने को मिलता है बट इस speaker की आपको voice call aluminum के अंदर देखने को मिलती है दोस्तों और हम speaker की weight के बारे मात करें तो इसका weight आपको 11 kilo के something देखने को मिलता है और दोस्तों हम इस speaker की price के बारे मात करें इस speaker की price आपको आर से नो जार पी के something देखने को मिलती है थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है दोस्तों तो दोस्तों हम अगले speaker के बारे मात करें जो आता है studio master company की तरफ से जिसका model number है TWF 1580 यानि ये 1580 और हम speaker की word के बारे मात करें इस speaker की आपको 800 watt RMS power देखने को मिलती है और voice call side के बारे मात करें तो चार इंसाइड का बड़ा voice call देखने को मिलता है दोस्तों इस speaker की voice call आपको copper में देखने को मिलती है और दोस्तों हम speaker की price के बारे मात करें studio master company वाले के इसकी प्राइज आपको 9-10,000 रुपे के something देखने को मिलती है और दोस्तों ये speaker की प्राइज आपको कम ज़दा देखने को मिल सकती है तो दोस्तों हम अगले speaker के बारे में बात करें तो अगला speaker आता है ATI Pro Company की तरफ से जिसका मोडल नंबर है YX-15X-600V2 और दोस्तों हम speaker की वाट के बारे में बात करें तो इस speaker की आपको 6500 वाट आरेज पावर देखने को मिलती है दोस्तों और हम इस speaker की voice call size के बारे में बात करें इसकी voice call आपको 4 इन size को देखने को मिलती है और दोस्तों हम speaker की price के बारे में बात करें और आपको साथ में इसकी डिटेल भी देखने को मिल चुकी होगी यह नहीं की पूरी डिटेल मैंने बता है जिससे भी आधिक और दोस्तों यह speaker काफी अच्छे हैं आप इन speaker को यूज़ कर सकते हो अगर आप दोस्तों अगर इन speaker के साथ में अलग से bass speaker नहीं लगाना चाते हो या छोटा मोटा याने की हल्ग low wattage का आप लगाना चाते हो तो लगा सकते हो बट यह speaker आपको काफी ज़्यादा bass और mid दे देता है तो दोस्तों I hope आपको यह वीडियो पसंद आया है अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीज़े चैनल को सब्सक्राइब कर दीज़े साथ में बेल लाइक को भी दबा दीज़े ताकि आपको इसी वीडियो मिलती रहें तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद